कि है लो दोस्तों तो कैसे आप लोग उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे आज हम बात करेंगे टीडीएज वर्सिस आई रर फूल इस्ट्रेश प्लस इंपो यह टीटू जो इंडियन वर्सिस इंडियन रिवर्स वर्स के वीजियो नेचर इसले टीडियन का टीम बलबाजी कर रहे हैं तो वही मैं जित रहा नहीं कि छेस करना थोड़ा सा मुसक्ति लिए शेकंड इनिंग में जो है इस्पी मिझेम में आ रहा है इनके तरफ से देखे गेडरोन पॉप जो की बहुत ही सांदर बल्लेवाजी तो करते ही हैं इनके अलावा ये गेनवाजी भी ठीक ता कर लेते हैं तो धियान रखिएगा ये खिलाडी पहले मैच में फलोप गए है अभी भी सेलेक्शन कम है कल के दिन भी मैं कहा था कि ये खि मैच है तो धियान रखिएगा जेलराणी रोबिंसन इनके तरफ से ओपनिंग आये थे इनके साथ में 25 रन बनाए थे लाश्ट में 17 गेनों में बाकि इनके पिछले स्टेट्स भी आप यहां पर रीट कर सकते हैं बिकेट कीपर बल्लेवाज है इन्पोर्टन खिलाडी बन करते हैं जिनका फॉर्म में आपको दिखाया था कि लाश्ट के 5-6 मैच में इनका फॉर्म बहुत ही खराप रहा था और इस मैच में भी इस्टरगल करते हुए नजर आये हैं अगर बिकेट कीपिंग करेंगे तो धियान रखिएगा कैशिंग पलस स्टंपिंग से भी आपक वैसे ज़्यादा दर यह ओपनिंग करते हैं बट लास्ट मैच में नंबर चार पर आये थे तेरे रण बनाये थे खिलाडी ठीक ठाक है जेड जोसेफ है जो कि लास्ट मैच में बॉलिंग करने आये थे पाचवा अबर दहां पर बिकेट यह बॉलिंग वैसे बहुत ही कम कर करते हैं तो इस खिलाडी पर मैं कहूंगा कि आप ले रहे हैं तो ज्यादा ध्यान देना नहीं है 27 में 242 रहे थोड़ी बहुत गेंदवाजी कर लेते हैं लास्ट मैच में उसे गेंदवाजी करने आये थे बट इस में हो सकता है कि आपको बॉलिंग करते हुए नजर आ जा रहे हैं जो कि मीडिल और में बल्लेवाजी करते हैं लास्ट मैच में कुछ किये नहीं थे 28 में 279 और इकॉनमी नाइन के पांच बिगेट निकाले है काईरन फिलिप है जो कि एक से दो अबर की गेंदवाजी कर सकते है अठाइस में चालीस अबर की गेंदवाजी 10 है किलाडी ठीक टाक है बिल्कुल ट्राइबल रहेंगे इनके अलावा जैसा कि मैं बताया हूं यह भी एक इस्पीनर्स है आपको पावर पर लेकि अंदर ही दो अबर करते हुए दिख जाएंगे अब देखेंगे यहां पर तो इन्होंने तीस मैचेस में जो है तिर उपर सामने वाली टीम में इस्ट्रॉंग बल्यवाज नहीं है यह चीज बदल सकते हैं यहां पर यह एक से दो विकेट लेके जाते हुए दिख सकते है जो एल्ट्रॉन धियान रखिएगा जिलानी जोसेफ है लाश्ट मिच में खेले थे एक लिके लिके गए थे बट इनका रिक ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं इनके रफ बराइस डोबिंसन के मेरे पास इस्टेर्स नहीं है इनका अगेंज जो कहलेगी इंडियन रोवर्स की टीम यह टीम मातरे 40 रन में ओल आउट हो गए थी लाश मेंच में अब देखें यह भी अपना पहला में चाहर के आ र हैंगे अगर आप लोगों किसी ने मैच देखा है तो जरूर यह बताईएगा मेसेज करके यह लेफ्ट है यह राइट है एंडर है क्योंकि मैं यह मैं यह मिस किया था तो आप जरूर बता सकते हैं मैं कॉमें करके कि **** यह उपनिंग करते नजर आये थे 2021 में और ताज टर्मिनर है जो कि पिछले में वन डाउन आये थे उसे एक्सेप्टेट था कि डेरों डाउन आने चाहिए था और नमबर चार पर ताज टर्मिनर बट यहां पर कुछ आप देखिएंगे तो इस परकार से हुआ था तीन तीन गेंदों में जो है चार गेंदों में तीन बन जाएंगे क्योंकि यह देट और में गेंद बाजी एक अबर जरूर करते हैं आप यहां पर भी देख सकते हैं दसवाबर डाले और पहला अबर डाले वैसे हमोमन नवाबर डालते हैं खिलाली ठीक है जो कि एक बिकेट की पर बल्ले बाज है कुछ खास रिकोड है नहीं यह 2017 का रिकोड़ा आप इनको अगर छोड़ दे तो 2022 में और यह लाश्ट मेंच में आप देख सकते हैं कुछ खास किये नहीं है और वैसे बिकेट की पर बल्ले बाज है ट्राइक कर सकते हैं जैन फिलिफ वेरी एक अच्छे गेंद बाज है बट लाश्ट में बिकेट लेस डाइकर टाइप के हैं बट कभी-कभी इनके और जो है कर जाते है तो इस करण से कभी-कभी जो है थोडी सी यह पिलियर जो है अन्पर्टेक्ट को हो जाता है पट डूपी गिनी लाश्ट में दो अबर किये हैं तो हो सकता है दो आब यहां भी करें और अपके लिए चांस है और इस मेश में खास करके हाई चांस है, क्योंकी सामने वाली टीम में आप देखेंगे तो जारे राइट हैंडर है, लील लुष का इस मेश में दो अबर का कंठर मुझे लग रहा है, बाकि लेविशेर अपके लिए अच्छा काम करके जा सकते हैं, ध्यान रखिएग डॉक्टर भी आपके लिए important रहेंगे एक pillars अगर इस match में खेल जाए तो आग बंद करके इनको CBC कर लेना है ये खिलाड़ी भी बहुत ही सांदर pillars है बिल्कुल धियान रखिया है कवेम होज का लेप्टाम और थोड़ोस spin balling करके देंगे पलस आपको ओपनिंग बल्लेवाजी CBC के बहतरी option बन जाएंगे इस match में अगर खेलते तो last match मिस्स किये थे जरी अगेश्टी है खेलते भी तो ज़्यादा धियान देना है नहीं तो ये सारे आपके पास states है बाकि हम चलेंगे अपनी demo team में बाकि discuss हम माईंपे करेंगे कि बिगेट कीपिंग से मैं जैर रानी रोबिंसन को लिया हूं बाकि आप आपको भी लेना चाहिए क्योंकि ओपनिंग दे रहे हैं पलस बिगेट कीपिंग भी साइद यही कर रहे हैं तो फिर आप इनको बिल्कुल टीम में ले सकते हैं बाकि जैर राम से रूप है लाश मैच में खेले तो अथना कुछ खास नहीं कर पाए तो अभी धियान नहीं दे रहा हूं मैं यहां पे मैं जैर हैंडरी को जरूर लेके जाओंगा यहां से देखिए यहां से आपको आते हुए दिख जाएंगे एक ही छे रन ही मनाए थे जो कि इनका और वांडरी से आया था तो मुझे लग रहा है कि हार डेटिंग कर लेते हैं तो धियान रखेगा अभी के लिए मैं यहां से जे हैंडी को लिया हूं और राउंडर से से देखिए डी निट को में ल आपको वन डाउन या टू डाउन बल्लेवाजी देढ़ेंगे जैड जो सब देखिए वैसे बल्लेवाजी गेंदवाजी दोनों थोड़े-थोड़े कर लेते हैं तो धियान रखिएगा जे मैथियो को मैं लेके जा रहा हूं क्योंकि दो अबर की गेंदवाजी जरूर दे यहां से एक प्लियर्स का मैं आपको बताऊंगा इठेंड डॉक्ट रॉप इस मैच में आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं तो ध्यान रखिएगा आप डूफिगिनिंग के जगा इडॉक्ट रॉप को आप ले सकते हैं या तो फिर आप जे फिलिप बेरी के जग के साथ गई है और बाकी बॉइस के लिए टीम बन रही है बाकी मैं आपको बता दूँ कि इनमें अगर आपको किसी को और सी बी सी करना है तो टाश्ट टर्वनर एक अच्छे ऑप्सन बन जाएंगे इनके अलावा भी टिट्री ऑप्सन है तो यह चार ही ऑप्सन मुझे सब आपसे बेहतरीन अप्सन दिख रहा है बाकी मैं आपको बता दूँ कि जी पॉप भी आप रोटेर भी कर सकते हैं आप इनको सी कर सकते हैं इनको भी सी क्योंकि यह बल्लेवाजी से बहुत ही सांधर यहां पर जितने भी पिलियर्स देख रहे हैं सबसे बहतरीन किजिएगा चलिए मिलते हैं नेश वीडियो में उम्मीद करता हुमें आपको इस वीडियो के थुरू कुछ कुछ हेल्प कर पाया हैं कुछ हेल्प ही है सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे चैनल में नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे चले मिलते हैं शूडियो में थैंक यू